Hello students, this is Abhishek here और स्वागत आपका हमारे चैनल Study Class पे। तो स्टूडेंट, जैसा कि आप सबने थंबनेल में देख लिया है कि इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं प्रथम वर्ष का विषय proficiency in English सत्र 2025 के लिए। जी हाँ, 2024 में जिन्होंने प्रथम वर्ष में एडमिशन लिया है तो 2025 में उनकी परीक्षा होगी। तो 2025 के उस जून जुलाई जो स्लॉट होता है जहां परीक्षा होती है, अमूमन जुलाई या अगस्त तक भी कभी-कभी परीक्षा जाती है, तो उस परीक्षा के लिए हम पूरा ये विषय लेकर आए हैं। हमारा आज का जो वीडियो लेक्चर है ये प्रथम वर्ष का विषय सत्र 2024-25 का proficiency in English होने वाला है। आपको पहले ही बता दूं कि proficiency in English विषय मात्र 25 अंकों की परीक्षा होती है। जी हाँ, ये जो विषय होता है ये मात्र 25 अंक का होता है, लेकिन इसके अंकों पर मत जाना। इस 25 अंक में से लोगों को 10 नंबर जो पासिंग लगते हैं वो लाना भी बहुत बहुत मुश्किल होता है। सबसे ज्यादा जो बच्चे फेल होते हैं, जिन्हें बैक लगता है, सप्लीमेंट्री आती है, वो यही विषय है। तो इसके 25 अंक लाने बहुत दूभर होते हैं, बहुत मुश्किल होते हैं। इसके पीछे कारण एक, पहली बात तो बहुत सारे d.el.ed जो करने वाले स्टूडेंट्स होते हैं 90% हिंदी मीडियम से होते हैं, तो proficiency in English उनके बड़ा मुश्किल होता है। दूसरा, इस विषय को बड़ा डिटेल में लिखना पड़ता है और इसका नाम ही है प्रोफेंसी। प्रोफेंसी मतलब इसमें भाई प्रोफेंसी प्रणीता होनी चाहिए, यानी आप एकदम प्रवीण होने चाहिए, इस लैंग्वेज के मास्टर्स होने चाहिए, तब ढंग से उसको पढ़ पाओगे। तो इसलिए थोड़ा डिफिकल्ट होता है, लेकिन फिर भी अगर आप हमारे चैनल से जुड़े हैं और हमारा पूरा वीडियो लेक्चर फॉलो करेंगे तो आप 101% गारंटेड जरूर पास करेंगे। तो चलिए बहुत डिटेल में, बहुत आसान तरीके से, आसान शब्दों में पॉइंट वाइज समझाऊंगा हर प्रश्न का प्रॉपर उत्तर। पीवाईक्यूज बताऊंगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कौन सा भेजा था, ब्लूप्रिंट बताऊंगा, सिलेबस बताऊंगा, हर एक चीज जो आपको पता होनी चाहिए आपके d.el.ed की तैयारी के लिए, वो सब कुछ बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं और आपको अभी तक जानकारी नहीं है तो हमने अपने भाई mp deled का बीएसटीसी का पूरा कोर्स लॉन्च किया। जी हाँ, एमपीबीएसटीसी का d.el.ed का पूरा कोर्स लॉन्च किया हुआ है, जिसमें हम इस संपूर्ण कोर्स में, ये जो हमारे कोर्स की वैलिडिटी है पूरे 1 ईयर की है, एक साल की। जी हाँ, एक साल तक अभी आप कोर्स परचेस कर सकते हैं, करते हैं तो पूरा एक साल तक आपको इसका वैलिडिटी मिलेगा कोर्स का। इस कोर्स में आपको मिलेगा क्या क्या, ये जो पहली बात तो ये सत्र 2024-25 का कोर्स है, यानी जिन्होंने 24 में एडमिशन लिया है 25 में परीक्षा देंगे उसके लिए है। इसमें मिलेगा क्या आपको, इस पूरे कोर्स में आपको इसमें मिलेगा भाई नोट्स। इसमें आपको क्या मिलेंगे, नोट्स मिलेंगे। इसमें आपको क्या मिलेगा, रिकॉर्डेड क्लास मिलेगी। इसमें आपको क्या मिलेगा, इसमें आपको क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे। इसमें आपको बहुत महत्वपूर्ण प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स मिलेंगे और उनका सॉल्यूशन भी मिलेगा। तो ये कोर्स बहुत महत्वपूर्ण है। तो इस कोर्स को खरीदने के लिए, परचेस करने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके हमारे ऐप की लिंक होगी, ऐप डाउनलोड कीजिएगा। प्ले स्टोर से आप ऐप डाउनलोड करेंगे तो वहां ऐप में आपको ऑलरेडी कोर्स मिल जाएगा। इस तरह से आपको इंटरफेस दिखेगा, उस कोर्स को आप परचेस कर सकते हैं। ध्यान रखें, आप प्रथम वर्ष के हैं तो प्रथम वर्ष वाला ही खरीदें, ठीक। उसमें आपको notes, PYQs, question answers, video lectures, marathon lecture, MCQ lecture सब कुछ अवेलेबल है। फिलहाल इस वक्त 30% की छूट चल रही है कोर्स पर। जी हां, दिया, दिवाली का ऑफर होने की वजह से 30% का ऑफर चल रहा है, बिना किसी कूपन कोड डाले आप उस कोर्स को परचेस कर सकते हैं। तो चलिए एक बार ये होगा कोर्स के बारे में, हम सीधा आगे बढ़ जाते हैं हमारे सब्जेक्ट के ऊपर, वीडियो लेक्चर के ऊपर। उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन ऑल पर रख देखें, क्योंकि सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो वीडियो टाइम पर नहीं मिलेगी, वीडियो मिलेगी नहीं। और सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर रखेंगे तो सबसे पहले हर वीडियो लेक्चर, हर न्यूज, हर नोटिफिकेशन d.el.ed की परीक्षा से जुड़ी आपको पहले मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं, बात करते हैं unit 1 की। पहले बता दो कि इसमें टोटल 5 यूनिट्स है। टोटल यूनिट्स कितनी है इसमें? 5, जी हाँ, 5 यूनिट्स होती है और हर एक वीडियो लेक्चर में हम एक यूनिट कवर कर लेंगे। तो ये हमारी पहली यूनिट है जिसका नाम है status of English in India. अब ये याद रखिएगा कि सवाल क्या है, status of English in India, यानी भारत में अंग्रेजी का दर्जा क्या है, स्टेटस क्या है। जिनको अंग्रेजी नहीं आती, इंग्लिश नहीं आती है, बिल्कुल घबराइए मत, बहुत आसान और सटीक शब्दों में समझाऊंगा ये पूरा का पूरा विषय आपको, ठीक है। तो status of English in India यानी अंग्रेजी का भारत में दर्जा क्या है, स्टेटस मतलब दर्जा क्या है, यानी अंग्रेजी को हम क्या समझते हैं, कितना मानते हैं, क्या लेवल है, ये सब बातें डिस्कस करनी होगी। यानी कि मोटा मोटी रफ आइडिया आपके दिमाग में हो गया कि एक्चुअल में इस चैप्टर में पढ़ना क्या है, इस इकाई में आपको पढ़ना क्या है, ठीक है। तो पहले बता दूं इस इकाई के ब्लूप्रिंट। तो भाई ये जो इकाई है ना, इसके ब्लूप्रिंट के बारे में, अंक योजना के बारे में बता दूं। अंक योजना मतलब ब्लूप्रिंट, यानी कितने अंकों का यहां से प्रश्नोत्तर आपको पूछेगा, ठीक है। तो इसके अंक योजना की बात करें, ब्लूप्रिंट की बात करें, तो ये इकाई टोटल 2 मास की है, यानी इस इकाई से मात्र 2 ही प्रश्नोत्तर आते, मतलब 2 मास के प्रश्नोत्तर आते हैं, या और यहां से कोई एमसीक्यू, कोई ऑब्जेक्टिव या वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर यहां से नहीं पूछता। आपको सिर्फ एक क्वेश्चन आता है 2 मार्क्स का, ओनली 1 क्वेश्चन 2 मार्क्स का, जिसे हम अति लघु या फिर वेरी शॉर्ट भी बोलते हैं, ठीक है, जिसे हम अति लघु या वेरी शॉर्ट बोलते हैं। और ये जो 2 मार्क्स का प्रश्न होता है अति लघु वेरी शॉर्ट, ये 30 शब्दों में यानी 30 वर्ड्स में लिखना होता है, ध्यान रखिएगा। मैंने आपको पहले ही बताया था, वार्निंग किया था कि भाई proficiency in English में अक्सर सबसे ज्यादा छात्र फेल होते हैं। तो proficiency in English में सबसे ज्यादा जो छात्र फेल होते हैं उसका कारण क्या है? पहला कारण ये कि बहुत सारे हिंदी मीडियम के बैकग्राउंड से आते हैं, अंग्रेजी कमजोर होती है। दूसरा, बहुत सारे लोगों को लगता है कि d.el.ed में कॉपियां भरने से पास होते हैं। भाई d.el.ed में कॉपियां भरने से पास नहीं होते। आप शब्द सीमा से ज्यादा लिखेंगे तो भी नंबर कटेंगे, शब्द सीमा से कम लिखेंगे तो भी नंबर कटेंगे। तो आपको इस शब्द सीमा का खास ध्यान रखना है। अगर ज्यादा लिखने पर नंबर नहीं कटते तो शब्द सीमा देने की आवश्यकता क्या थी? तो इस बात को ध्यान रखिए। बहुत सारे लोग अफवाह फैलाते हैं, बहुत सारे लोग ज्ञान देते हैं ऐसा कि भाई पूरा कॉपी भर के आओ पास हो जाओगे, ऐसा नहीं होता। और आपको सिर्फ पास नहीं होना है, आप बाउंड्री पास हुई मान लीजिए 50% से 60% से, और d.el.ed मान लो कहीं शिक्षक भर्ती है और कोई व्यक्ति का 90% है d.el.ed में और आपका 60% है, बताओ मुझे किसका सिलेक्शन पहले होगा, है ना। अगर आपके मार्क्स टाई अप हो जाते हैं उससे भर्ती परीक्षा में, आपके और उसके सेम होते हैं और एक ही सीट खाली है, किसको दिया जाएगा? भाई d.el.ed में जिसके अच्छे परसेंट होंगे, सिंपल सी बात। तो अच्छे प्रतिशत बढ़ाना ही बहुत जरूरी है, ध्यान रखिएगा, ठीक।
तो बता दिया आपको ब्लूप्रिंट, दो मार्क्स का पूरी यूनिट है, एक ही प्रश्न आता है, दो मार्क्स का आता है, वेरी शॉर्ट अति लघु उत्तरीय, जिसे हम थर्टी वर्ड्स यानी तीस शब्दों में लिखेंगे। अब इसका सिलेबस क्या है, मतलब किन टॉपिक्स पर आधारित प्रश्न यहाँ पर आते हैं। English as a global language, वैश्विक भाषा के रूप में अंग्रेजी, ग्लोबल मतलब होता है वैश्विक, ठीक है, लैंग्वेज मतलब भाषा तो जानते हैं। तो अंग्रेजी का वैश्विक भाषा के रूप में क्या पहचान है, पूरी दुनिया में लोग इसको क्या मानते, कैसे जानते। दूसरा, English as a language of science and technology, जो अंग्रेजी है वो भाई विज्ञान और तकनीक की भाषा है। यानी आप देखिए अल्बर्ट आइंस्टाइन, आइजैक न्यूटन, इन्होंने जो भी खोज किए थे इन महान वैज्ञानिकों ने, इनकी खोज को आज हम पढ़ पाते सिर्फ इसलिए क्योंकि भाई हम अंग्रेजी पढ़े हैं, हम अंग्रेजी जान रहे हैं, अंग्रेजी सिखाया जा रहा है। तो अगर अंग्रेजी नहीं होती तो उनकी भाषा का रूपांतरण कैसे होता, उनकी खोजों को हम समझ ही नहीं पाते, पूरी दुनिया के बाकी भाषा वाले कभी जान ही नहीं पाते। तो अंग्रेजी जो है वो विज्ञान और तकनीक की भी भाषा है। तीसरा, English as a library language, यह लाइब्रेरी लैंग्वेज यानी कि पुस्तकालय की भाषा भी है, ध्यान रखेंगे। लाइब्रेरी लैंग्वेज का मतलब होता है शब्दकोश, शब्द भंडार, इसमें ज्ञान, नॉलेज ये सब मौजूद है इस भाषा में, ठीक। तो ये हो गया इसका सिलेबस, इसके ब्लूप्रिंट। अब सीधा सीधा हम डायरेक्ट बढ़ जाते हैं अपने चैप्टर की ओर, ठीक है। चलिए, तो पहला प्रश्न, व्हाट इज लैंग्वेज। पहली बता दूं ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पीवाईक्यू है, बहुत बार पूछा जा चुका है, 2017 से लेकर 2016 से लेकर 2022 तक का बार बार यह प्रश्न पूछा जा चुका है। प्रश्न का नाम है व्हाट इज लैंग्वेज, टॉपिक है व्हाट इज लैंग्वेज, भाषा क्या है। तो अगर आपको पूछ रहा है भाषा क्या है, व्हाट इज लैंग्वेज, ठीक है, तो यहां आपको भाई पूछ रहा है कि लैंग्वेज क्या है, भाषा क्या है। तो चलिए बात करते हैं लैंग्वेज क्या है। पहली बात भाई देखिए, अब पूछा है व्हाट इज लैंग्वेज, यानी ये लैंग्वेज क्या है ना। तो लैंग्वेज क्या है, तो लैंग्वेज तो भाई अंग्रेजी का एक शब्द है जो कहां से आया है। The word language seems to have been derived from the Latin word lingua which means tongue. तो ये जो लैंग्वेज शब्द है, ये जो लैंग्वेज शब्द है, ये लिया गया है लैटिन वर्ड लिंगुआ से। कहां से लिया गया है? लैटिन वर्ड लिंगुआ से, जिसका मतलब क्या होता है? टंग, यानी कि जीभ, जिसका मतलब होता है टंग, जीभ। तो इस तरह से अब भाषा बोलने के लिए हमें जीभ की आवश्यकता पड़ती है, तो जीभ से ही, उसी शब्द से इस शब्द को निकाला गया है लैटिन में। अक्सर क्या होता है, अंग्रेजी में, गणित में, विज्ञान में कई ऐसे शब्द मिलते हैं, खासकर अंग्रेजी भाषा की बात कर रहा हूं, इसमें कई ऐसे शब्द मिलते हैं जो लैटिन भाषा से लिए गए। यानी अंग्रेजी में क्या होता है, कुछ खास चीजों के लिए, स्पेसिफिक चीजों के लिए लैटिन भाषा, ग्रीक भाषा, वहां से कोई शब्द उठा लेते हैं और उसको अंग्रेजी के अर्थ में प्रयोग करने लग जाते हैं। तो ये जो लिंगुआ शब्द है ये लैटिन वर्ड से है और इसका मतलब क्या होता है, टंग होता है। तो इसी से लैंग्वेज शब्द बना है, ठीक। दूसरी बात क्या, अभी जो लैंग्वेज है, जो भाषा है, वो पूरी तरह से वोकल होती है, यानी हमारे शब्द कंठ से ही, हमारे गले के जो कंठ होता है जिसे हम वोकल कहते हैं, वोकल कॉर्ड कहते हैं, वहां से ही निकलता है। अगर मान लो किसी का ये गले का कंठ ना हो, भाषा बोल सकता है क्या? नहीं। अगर किसी की जीभ ना हो, बोल सकता है क्या? नहीं। तो ध्वनि उत्पन्न ही नहीं होगी, साउंड प्रोड्यूस ही नहीं होगा, तो लैंग्वेज आएगी ही नहीं। तो सवाल यही है, language is the entire complex of phenomena.
लैंग्वेज जो है पूरा का पूरा किस प्रकार की प्रोसेस, फेनोमेना मतलब होता है किस प्रकार की क्रिया, प्रक्रिया, प्रोसेस। तो भाई लैंग्वेज जो है एक पूरी ऐसी प्रक्रिया है, एंटायर कॉम्प्लेक्स है ना, पूरी तरह घनिष्ठ, कॉम्प्लेक्स मतलब भाई जटिल, घनिष्ठ एकदम, है ना। तो complex associated with human vocal and auditory communication of emotions and ideas, ठीक है। अगर अभी आपको बहुत कठिन लग रहा है तो इस पॉइंट्स को आप आसान बना सकते हैं, ठीक है। हमने इन पॉइंट्स को अपने नोट्स में डिटेल में शॉर्ट शॉर्ट 1 2 3 4 5 6 ऐसे अलग अलग पॉइंट्स में बनाकर रखा है, जिसको आपको पढ़ने में बड़ी आसानी होती है। तो अगर आप बहुत बेहतरीन तरीके से तैयारी करना चाहते हैं, नोट्स में किस प्रकार से घुमा फिरा के प्रश्न पूछता है परीक्षा में, नोट्स में सब कुछ दिया हुआ है, तो उसके लिए जरूर हमारा कोर्स परचेस करें, ठीक है। तीसरा भाई इस पॉइंट का मतलब यही है कि जो भाषा है, जो लैंग्वेज है, बहुत ही जटिल प्रक्रिया है जो इंसान के वोकल से, आवाज से, स्पीच से जुड़ी हुई होती है, जिससे हम अपने इमोशंस, आइडियाज, भावनाओं का, अपने दिमाग में आ रहे विचारों का आदान प्रदान करते हैं। फिर तीसरा, लैंग्वेज क्या है? तो language is a medium of exchange of ideas, thoughts, emotions, experience, information etcetera. भाषा क्या है? भाषा जो है एक मीडियम ऑफ, मीडियम मतलब माध्यम, भाषा एक माध्यम है एक्सचेंज करने का, यानी कि आदान प्रदान करने का। जैसे मैं आपको अभी बता रहा हूं, पढ़ा पा रहा हूं, प्रोफेशनल इंग्लिश पढ़ा पा रहा हूं, किसकी मदद से? हिंदी की मदद से। तो भाषा क्या है? हिंदी एक भाषा है। तो भाषा क्या है? एक माध्यम है, वो माध्यम जिसकी मदद से मैं आपको पढ़ा पा रहा हूं, मेरे मन में जो भी आ रहा है नॉलेज, इंफॉर्मेशन, मैं आपको बता पा रहा हूं, तो भाषा की मदद से। तो वही यहां बोला है, language is a medium of exchange of ideas, thoughts, information, emotions, experience etcetera, है ना। कुछ भी आप इधर उधर करके लिखिए, लेकिन लिखिए जरूर। तो भाषा क्या है? एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज है। किस चीज का एक्सचेंज भाई? इमोशंस, थॉट्स, आइडियाज, एक्सपीरियंस, इन सब का क्या है? इंफॉर्मेशन, इन सब का एक्सचेंज है, ठीक, भाषा। चौथी बात, language is a specific form of speech. Language जो है वो एक स्पेसिफिक फॉर्म ऑफ स्पीच है। अब जैसे देखिए, अब स्पेसिफिक फॉर्म ऑफ स्पीच क्यों बोल रहा है? स्पेसिफिक मतलब खास प्रकार की भाषा, खास प्रकार की बोली। अब जैसे मैं बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं, इसका एक मतलब है। कुछ समझ में आया? कुछ समझ में नहीं आया। मैंने अभी भी बोला, लेकिन इसके पहले जो बोला उसका कुछ अर्थ नहीं निकल रहा था। तो लैंग्वेज जो है सिर्फ बोलने को नहीं कहते, सही तरीके से बोलने को, ऐसा बोलो कि जिससे कुछ अर्थ निकले, उसको हम लैंग्वेज बोलते हैं। ये ध्यान में रखिएगा, लैंग्वेज is speech, but ऐसे स्पीच जो समझ में आए, ऐसी जो समझ ही नहीं आ रही, जैसे हमको कोई भाषा नहीं आती तो हम सुनेंगे तो हमको लगा था टुक टॉक टॉक कुछ कुछ क्या कुछ भी आवाज हो रहा है, हमको लगा कि वो तो बस आवाज है, लेकिन वो भाषा है, हमको समझ में नहीं आती, इसलिए हम समझ नहीं पा रहे उसको, ध्यान रखिएगा। तो लैंग्वेज जो है एक स्पेसिफिक फॉर्म ऑफ स्पीच है, खास प्रकार का स्पीच है। क्लियर? चलो आगे बढ़े, समझ में आ गया होगा सबको, है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा जो सवाल है यहां पर, दूसरा हमारा क्वेश्चन है, अभी घुमा फिरा के पूछता है। क्या पूछता है? Main characteristics of English. English भाषा के मेन कैरेक्टरिस्टिक्स यानी खासियतें बतलाइए, या फिर द्वितीय भाषा के रूप में अंग्रेजी की खासियत बताइए, है ना। English as a second language, importance of English as a second language, main characters of English as a second language. होता क्या है, देखो मैं बता रहा हूं क्या होता है। अक्सर हम क्या करते हैं, मार्केट से कहीं से कोई गाइड, कोई किताब खरीद लेते हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी कोई सीरीज खरीद लेते हैं और उसे पढ़ना शुरू करते हैं, पर उस सीरीज में होता क्या है, सिर्फ प्रश्न और उत्तर ही दिए रहते हैं। तो मान लो उस सीरीज में सवाल का सवाल दिया हुआ है English as a second language, ठीक है, लेकिन यही सवाल घुमा के भी तो पूछ सकता है, बताइए सेकंड लैंग्वेज के मेन कैरेक्टरिस्टिक्स। अब आप सीरीज से रट के गए थे, पढ़ के कंफ्यूज, अरे यार ये सवाल तो कभी देखा ही नहीं था। भाई सवाल वो भी था, वो भी आपने देखा था, पर वो सवाल सीरीज में वैसे दिया नहीं है, क्योंकि भाई किताब में मान लो चार टाइप से उस प्रश्न को लिखा है, लेकिन पांचवें टाइप से आ गया परीक्षा में तो पांच टाइप से लिखा, छठवें टाइप से आ गया तो छह टाइप से लिखा, सातवें टाइप से आ गया तो, इसलिए सीरीज में सब कुछ लिमिटेड रहता है। और सीरीज से पढ़ने से भाई आप पास हो सकते हैं, बाई चांस क्वेश्चन फंस गया तो आ गया तो परीक्षा में लिख दिया आपने, ठीक, एग्जैक्ट। पर कई बार ऐसा होता है कोई प्रश्न सीरीज में दो मार्क्स के लिए दिया है, लेकिन वो परीक्षा में चार नंबर के लिए पूछ दिया, तब क्या करोगे? मान लो चार नंबर का दिया है और दो मार्क्स का पूछ रहा है वहां से, तो अब क्या करोगे? तब तो आपको लिखते आना चाहिए ना। तो ये सब चीजें आपको नोट्स में मिलती हैं, ये सब चीजें आपको हमारे कोर्स में मिलेंगी, सीरीज में, बुक्स में सब चीजें उपलब्ध नहीं होती। इसीलिए आप देखोगे चैनल पर जाकर देखोगे रिजल्ट के पूरे कमेंट्स देखना, आप सबने ही कमेंट किया सर 90%, 95%, 85% सब आपके चैनल से, आपके कोर्स से पढ़ के, आपके वीडियोस देख के। तो यही आपको भरा पड़ा मिलेगा, ध्यान रखिएगा। चार साल से Study Class का एक्सपीरियंस है जो अभी तक भाई इतने मतलब ऑलमोस्ट समझ लो लाख, एक लाख स्टूडेंट्स को ऑलमोस्ट d.el.ed हम पास करवा चुके हैं, उनको पढ़ा चुके हैं, ठीक है। तो आप भी हम पे भरोसा करके कोर्स जरूर परचेस कीजिए और अपनी तैयारी को एक नया रूप दीजिए, ठीक। चलिए अब आते हैं सवाल पर। सवाल क्या है? Main characteristics of English. English की मेन कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि मेन खासियतें क्या हैं, ठीक है। या इसी सवाल को घुमा के पूछ सकता है, इंग्लिश को द्वितीय भाषा के रूप में बतलाइए, English as a second language बतलाइए भाई। तो पहली बात भाई, इंग्लिश क्या है? एक प्रोग्रेसिव और एडवांस लैंग्वेज है। English is a progressive and advance language. Advance मतलब भाई आधुनिक, और प्रोग्रेस, प्रोग्रेसिव मतलब भाई क्या बोलेंगे आपकी प्रगतिशील भाषा है। तो English is a progressive and advance language. और एक बात, किसी भाषा को प्रोग्रेसिव कब बोलते हैं, ठीक है, किसी भाषा को प्रोग्रेसिव कब बोलते हैं, सवाल के अंदर भी सवाल आ सकता है। जैसे आपको पूछ दे what, how can you say that English is a progressive language, आप कैसे बोल सकते हो कि अंग्रेजी एक प्रगतिशील प्रोग्रेसिव भाषा है, बताओ। तो किसी भाषा को हम प्रोग्रेसिव तब बोलते हैं जब उसका पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर हो, यानी उस भाषा को अतीत में बोला जाता हो, उस भाषा को आज भी बहुत लोग बोलते हो, और फ्यूचर में इस भाषा की बहुत वैल्यू है, बहुत स्कोप बढ़ेगा, है ना। तो ऐसी भाषा को हम प्रोग्रेसिव बोलते हैं। तो बताइए अंग्रेजी प्रोग्रेसिव है ना भाई? हमारे पूर्वज अंग्रेजी के लिए मतलब कोई अंग्रेजी पढ़ लिया पहले के जमाने में तो कितनी बड़ी महान बात होती थी, है ना, कि अंग्रेजी मीडियम से पढ़ा, अंग्रेजी बाबू हो गया है। और अभी किसी को इंग्लिश फर्राटेदार फ्लुएंटली इंग्लिश बोलने आती है बिना रुके, उसका भी भाई समाज में बहुत वैल्यू है, उसको जॉब अच्छे से लग जाती है, इंटरव्यू क्रैक कर लेता है फट से। और फ्यूचर में आप जानते हो कि सभी लोग धीरे धीरे इंग्लिश मीडियम की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, हिंदी मीडियम लगातार बंद होते जा रहे हैं, हिंदी मीडियम के स्कूल्स आपको बड़े कम मिलेंगे, होंगे भी पढ़ाई तो सरकारी स्कूल में ही ज्यादातर होती है, है ना। तो इस अंग्रेजी का अपना पास्ट है, प्रेजेंट है और फ्यूचर है, इस कारण से यह प्रोग्रेसिव लैंग्वेज है। क्लियर। तीसरा, अब यह बहुत ही शानदार भाषा है। अंग्रेजी जो है एक डायनेमिक यानी कि शानदार भाषा है। It is a dynamic language and also known as a world language या फिर इंटरनेशनल लैंग्वेज। ये बहुत ही शानदार भाषा है, डायनेमिक लैंग्वेज है। और तो और इसको अंतरराष्ट्रीय भाषा, इंटरनेशनल लैंग्वेज या वैश्विक भाषा, वर्ल्ड लैंग्वेज के नाम से भी जाना जाता है। उदाहरण के तौर पर आप चले जाओ अफ्रीका, अब वहां पे अफ्रीकन भाषाएं बोलते हैं, तो आपको अफ्रीकन नहीं आती होगी और उनको हिंदी नहीं आती होगी, लेकिन बहुत अधिक चांस है कि उनको इंग्लिश समझे और हमको तो इंग्लिश भी थोड़ी बहुत समझती है, है ना। तो ये आप ध्यान रखिएगा भाई कि अंग्रेजी भाषा को हम वर्ल्ड लैंग्वेज या फिर इंटरनेशनल लैंग्वेज क्यों बोलते हैं, इसको हम इंटरनेशनल लैंग्वेज या फिर वर्ल्ड लैंग्वेज क्यों बोलते हैं, तो भाई यही कारण है कि इस भाषा को संसार के लगभग सभी देशों में या तो बोला जाता है या तो एटलीस्ट कम से कम समझा तो जाता है, भले बोलना ना आता हो लेकिन समझना तो आता हो। तो, तो ये जो है अंग्रेजी भाषा एक डायनेमिक लैंग्वेज है, इसको हम इंटरनेशनल लैंग्वेज या वर्ल्ड लैंग्वेज के नाम से भी जानते हैं। क्लियर। अगला भाई, अंग्रेजी भाषा का अपना खुद का ग्रामेटिकल रूल्स है। कोई भाषा बड़ी वैल्यूएबल होती है, किसी भाषा की महत्वता और बढ़ जाती है जब उसका खुद का अपना व्याकरण हो, उसके व्याकरण के नियम हो। तो अंग्रेजी का तो ग्रामर है भाई, अंग्रेजी का, हिंदी का भी है तो हिंदी की भी वैल्यू है। तो जिस भी भाषा का अपना ग्रामेटिकल नियम होता है, व्याकरण वाला नियम होता है, उसकी बड़ी वैल्यू होती है। तो it has its own grammatical rules. अंग्रेजी भाषा के अपने खुद के भाई व्याकरण के नियम है, उसके ग्रामेटिकल रूल्स है, और इसका अपना खुद का एक सिस्टम ऑफ राइटिंग, यानी इसका लेखन की एक पद्धति है, इसका खुद का एक सिस्टम है, है ना। अंग्रेजी भाषा का अपने खुद के शब्द हैं, खुद के नियम कानून है, खुद का व्याकरण है, खुद का एक सिस्टम ऑफ राइटिंग है, कि खुद का एक फॉर्म ऑफ राइटिंग है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये सब किसी भाषा को महत्वपूर्ण बनाती है, किसी भाषा की ये मुख्य कैरेक्टरिस्टिक्स है, खासकर ये इंग्लिश की मेन कैरेक्टरिस्टिक्स है। क्लियर है, समझ में आ गया। प्रोग्रेसिव और एडवांस लैंग्वेज है, इसका पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर है, ये बहुत ही डायनामिक लैंग्वेज है, इसको इंटरनेशनल या वर्ल्ड लैंग्वेज भी बोलते हैं, और ये इसका खुद का अपना ग्रामेटिकल रूल्स है, इसका खुद का एक सिस्टम ऑफ राइटिंग है, लेखन की एक प्रक्रिया है, एक पूरा का पूरा तंत्र है कह सकते हैं आप। क्लियर। चलो आगे बढ़ जाएं, समझ आ ही हो गया आपको मेरे ख्याल से, तो रट भी गया आपको, है ना। ठीक, अगला सवाल है स्पेसिफिक एम्स ऑफ टीचिंग, यानी जब टीचिंग करनी है मतलब पढ़ाना है। देखो पहली बात तो ये कि इस पूरे इकाई पर सिर्फ दो ही नंबर आता है ना, सिर्फ टू मार्क्स, इस पूरे इकाई पे दो नंबर मिलते हैं। अब दो मार्क्स के कितने ही प्रश्न बन जाएंगे, घुमा फिरा के सारे तो वही आने हैं। तो सवाल यह है specific aims of teaching English, यानी जब इंग्लिश पढ़ा रहे हो तो जब इंग्लिश पढ़ा रहे हो तो आपका कुछ मकसद होगा ना, एम्स, आपका कुछ भाई मकसद होगा क्यों पढ़ा रहे हो। मान लो मैं अंग्रेजी भाषा पढ़ा रहा हूं तो मेरा मकसद ये है कि आप अंग्रेजी को अच्छे से बोल पाए, सुन पाए, पढ़ पाए, लिख पाए, है ना, अंग्रेजी समझ भी पाए। दूसरा, आप अपने विचारों का, अपने इमोशंस का, आइडियाज का, थॉट्स का आदान प्रदान, एक्सचेंज जो है अंग्रेजी भाषा में कर पाए। तो ये सारे मकसद है ना। चलिए तो बात करते हैं। देखिए देखो कभी भी थ्योरी लिखने से पहले, देखो कभी भी परीक्षा में प्रश्न आए Write specific aims of teaching English या फिर what are specific aims of teaching English, ऐसा सवाल पूछे तो डायरेक्ट सीधा मुंह उठा के उत्तर मत लिख देना, सीधा भाई जवाब मत लिखा करो, ऐसे नंबर कटते हैं। आपको लिखना कैसे, पहले ऐसे दो लाइन की थ्योरी देनी है। कैसा, अब ये प्रश्न से ही चुरा लो, the specific aims of teaching English are as follows, the specific aims of teaching English are given below या आर गिवन अंडर, है ना। ऐसे दो लाइनें छापो भाई, थ्योरी की छापो, उसके बाद लिखो number one, to understand written English. हम इंग्लिश इसलिए पढ़ाते हैं ताकि हम लिखी हुई अंग्रेजी पढ़ पाए। दूसरा, टू अंडरस्टैंड स्पोकन इंग्लिश, हम अंग्रेजी इसलिए पढ़ाते हैं कि बोली गई अंग्रेजी को हम समझ पाए। तीसरा, टू स्पीक करेक्ट इंग्लिश, हम सही तरीके से अंग्रेजी बोल पाए, इसके लिए भी अंग्रेजी पढ़ाते हैं। चौथा, टू राइट करेक्ट इंग्लिश, यानी सही अंग्रेजी लिख सके, है ना, इसके लिए तो हम बोल अच्छे से अंग्रेजी लिख सके, अच्छे से अंग्रेजी समझ सके, अच्छे से अंग्रेजी बोल सके, अच्छे से अंग्रेजी को हम भाई लिख सकें। तो इन सब के लिए हमें अंग्रेजी पढ़ानी होती है। हम इसीलिए एज ए टीचर हम अंग्रेजी जो पढ़ाते बच्चों को इन्हीं चार चीजों को ध्यान में रखकर पढ़ाते हैं। तो these are known as specific aims of teaching English, ठीक। तो ये ध्यान रखिएगा स्टूडेंट्स। अब हमारा अगला क्वेश्चन है explain the function of language. किसी भी भाषा के जो फंक्शन होते हैं, किसी भी भाषा का जो फंक्शन होता है कि भाई इसका काम क्या है, एक्चुअल में भाषा का काम क्या है ना, तो कुछ मुख्य काम होते हैं, उन्हीं मुख्य कामों को देखेंगे। पहले ही बताया, सवाल जब पूछे तो सीधा मुंह उठा के उत्तर नहीं लिखना, थ्योरी लिखो। जैसे यहां पर लिखा देखो, there are three main function of language, these are follows, है ना। Explain the functions of language, there are three main function of language, या लिख सकते थे the main functions of language are as follows, the function of language are given below. कुछ भी क्वेश्चन से चुराइए और आंसर में दो लाइन ऐसा छाप दीजिए और उसको लिखिए। नंबर एक, सबसे पहला द इंफॉर्मेटिव फंक्शन। सबसे पहला क्या है भाई, informative function. The informative function यानी कि सूचना देने वाला, है ना, सूचना देने वाला। भाषा का पहला काम सूचना देना होता है, ये इसका सूचना देना एक खास खासियत है भाषा की। दूसरा भाई करता क्या है, मतलब वो करता क्या है, इंफॉर्मेशन देता है, सूचना देता है। The work of the informative function is to communicate information, सूचनाओं का आदान प्रदान करना, ये इसका पहला काम है। दूसरा द एक्सप्रेसिव फंक्शन यानी कि एक्सप्रेस करना, जाहिर करना, प्रदर्शन करना। मेरे मन में भाव है कि मुझे दुख हो रहा है, अब मैं इसको कैसे जाहिर करूं, I am so sad बोलूंगा ना मैं, कोई अंग्रेजी जिसको अंग्रेजी समझते हैं उसके सामने मैं बोल दूंगा I am so sad कि मैं बहुत दुखी हूं, मुझे अच्छा नहीं लग रहा, I am not feeling well, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये है प्रदर्शन करने वाला एक्सप्रेसिव फंक्शन, यानी आप अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते, आपके अंदर जो आइडियाज, थॉट्स, इमोशन है वो आप एक्सप्रेस कर सकते हो। तो ये क्या हो गया, एक्सप्रेसिव फंक्शन हो गया। किसका भाई, अंग्रेजी भाषा का, भाषा का, सिर्फ अंग्रेजी नहीं, भाषा का। तीसरा डायरेक्टिव, डायरेक्टिव मतलब भाई निर्देश, है ना, निर्देश, निर्देश। जैसे कि एक गिलास पानी लाओ, bring one glass of water, है ना, bring a glass of water, ऐसा मैंने निर्देश दिया। तो भाई ये डायरेक्टिव फंक्शन का भी काम करता है, एक्सप्रेसिव फंक्शन का भी काम करता है और इंफॉर्मेटिव फंक्शन का भी काम करता है। तो लैंग्वेज के तीन मेन फंक्शन होते हैं। नंबर वन भाई informative function, number two the expressive function, number three the directive function. भाई ये डायरेक्ट भी करता है। It's third function of a language to help to cause action. मैं आपको बोलूंगा bring a glass of water, तो पानी लेकर आओगे, तो मैंने आपको डायरेक्ट किया, यानी कि भाषा का इस्तेमाल डायरेक्शन देने के लिए किया, निर्देश देने के लिए, तो ये भाषा का निर्देशिव फंक्शन हो गया, निर्देशिव खासियत हो गया, निर्देशक है ना, तो डायरेक्टिव फंक्शन जिसको बोला गया। क्लियर? तो ये भाषा के तीन मुख्य क्या होते हैं भाई, फंक्शन होते हैं। भाषा के तीन मुख्य फंक्शन है। ओके, चलिए तो स्टूडेंट्स ये थे unit 1 के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। और डिटेल में और कई सारे ज्यादा प्रश्न उत्तर आपको हमारे इस कोर्स में मिल जाएंगे, ठीक है। mp deled का, बीएसटीसी का, d.el.ed का जो कोर्स है, जिसकी पूरी वैलिडिटी हमने भाई 1 ईयर की रखी है, पूरा एक साल की इसकी वैलिडिटी है। इस कोर्स को आप खरीदें। जिन्होंने भी सत्र 2024 में एडमिशन लिया, 2025 जून जुलाई में जिनकी परीक्षा होगी, है ना, सत्र 2024-25 के लिए, वो हमारा इस प्रथम वर्ष कोर्स को खरीदे, जिसमें आपको notes, live classes, question answer, previous year question answers, PYQs, उनका सॉल्यूशंस, एमसीक्यूज, ये सब आपको मिलेगा। साथ ही साथ कोर्स पर इस वक्त 30% की ऑफ चल रही है। यह सिर्फ दिवाली ऑफर है, याद रखेंगे, है ना। शुरुआत के 1000 लोगों के लिए ऑफर रहेगा, दिवाली ऑफर। कोई कूपन कोड की आवश्यकता नहीं है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो हमारे ऐप के लिंक मिलेगी, उस ऐप को डाउनलोड कर लेना और ऐप पे इस तरह का इंटरफेस दिखा, जहां भी ऐसा थीम वॉलपेपर आपको दिखे, वो कोर्स आपको परचेस करना है। ध्यान रखिए, प्रथम वर्ष और द्वितीय वर्ष दोनों का कोर्स है वहां पर, तो आप प्रथम वर्ष वाले हैं तो प्रथम वर्ष का कोर्स खरीदिएगा, ठीक। तो कोर्स खरीदने के लिए आपको कोई कूपन कोड की जरूरत नहीं है, बस ऐप डाउनलोड करो, डायरेक्ट ऐप से पेमेंट करो ऑनलाइन और तुरंत कोर्स परचेस कर लो और एक साल तक कोर्स का पूरा आनंद उठाओ, पूरी तैयारी करो, पढ़ाई करो, है ना। Notes, classes, video lecture, live classes, MCQs, objective, previous year question paper सब मिलेगा, ठीक। तो स्टूडेंट्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों, क्लास में फ्रेंड के साथ शेयर जरूर करना। भले ही आप इसको लाइक ना करो पर शेयर जरूर करो, क्योंकि इन्फॉर्मेटिव अगर ज्यादा लोगों तक पहुंचेगी इन्फॉर्मेशन तो सबका भला होगा, ठीक। और एज ए टीचर हमारी पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम सबकी हेल्प करें, तो ये जरूर आप शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। प्लेलिस्ट चेक करेंगे तो आपको अन्य सब्जेक्ट के वीडियो और भी कई सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे, एमसीक्यूज के, गेस पेपर के, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के, पीवाईक्यूज के वीडियोस भी मिल जाएंगे। तो प्लेलिस्ट जरूर चेक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहे हमारा चैनल Study Class। जय हिंद, जय भारत।